Hello students, welcome to Global Online. This is Ankita Sood. So paper one preparation में डिफरेंट लेवल्स ऑफ टीचिंग के क्वेश्चंस हमने ऑलरेडी पढ़े भी हैं एंड रिमेनिंग कॉन्सेप्ट्स और क्वेश्चंस को आज के वीडियो में हम डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं, जो कि आपके लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है।
स्टूडेंट्स, Paper 1 में आप सबको हेल्प करने के लिए एक कंप्लीट कोर्स हम लेकर आए हैं, जहां पर आपको रोज 2 से 3 लाइव लेक्चर्स के साथ पेपर से पहले 100% syllabus कवर करने की श्योरिटी दी जाती है। साथ ही आपके रिवीजन के लिए टॉपिक वाइज एमसीक्यूज और PYQs दिए जाएंगे, जिसमें कि आपको ऐसी ट्रिक्स बताई जाएंगी जो बहुत इजीली करेक्ट आंसर्स को ढूंढने में आपको मदद कर सकती है। फाइनल Preparation के लिए अपडेटेड मॉक टेस्ट है, जिसमें से आपको एज इट इज सवाल देखने को मिल सकते हैं एंड साथ ही आपके स्टेट के अलावा अदर स्टेट्स के PYQs and most expected questions आपको हम प्रोवाइड करवाएंगे, वो भी आंसर्स और explanation के साथ, ताकि आपकी बहुत बेहतर तरीके से रिविजन होती रहे। तो यहाँ पर आपको दो व्हाट्सएप नंबर्स दे रही हूँ, आप इन पर कॉल या मैसेज करके कोर्स की पूरी जानकारी ले सकते हो। साथ ही कुछ फ्री वीडियोस और मॉक टेस्ट भी अवेलेबल हैं, जिसके लिए Global Online app को डाउनलोड कीजिए। स्टोर सेक्शन पर सर्च बार में आपको लिखना है कोर्स का नाम। कंटेंट पर जाएंगे तो आप देखेंगे कि बहुत से फ्री वीडियोस अवेलेबल हैं। यहाँ पर आपको यूनिट वाइज फोल्डर्स मिलेंगे, जिससे किसी भी यूनिट से आप कभी भी तैयारी शुरू कर सकते हो। हर यूनिट में आप देखिए आपको मॉक टेस्ट मिल जाते हैं, PDF Notes मिल जाते हैं, साथ ही Video Lectures मिल जाएंगे, जिसमें बहुत इजी ट्रिक्स के साथ आपके कॉन्सेप्ट्स भी क्लियर होते हैं। तो ये एक ऐसा कोर्स है जो कि बेहतर तरीके से आपको फर्स्ट अटेम्प्ट में एग्जाम क्वालिफाई करने में मदद कर सकता है।
चलिए शुरू करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, in which level of teaching the learner gets an opportunity to discriminate and at length between positive and negative examples of the concept. तो यहाँ पे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा गया है लेवल्स ऑफ टीचिंग से रिलेटेड एंड इसमें ये बोला गया है कि कौन से लेवल पे कोई लर्नर है, जो कोई स्टूडेंट है, वो डिस्क्रिमिनेट करने लग जाता है चीज़ों को पॉजिटिव एंड नेगेटिव के बेसिस पे। ठीक है, तो वो कौन सा लेवल है? पहला ऑप्शन है memory level, second is understanding level. तो मेमोरी लेवल अगर आप लोगों ने प्रीवियस हमारा थ्योरी लेक्चर सीरीज देखी है तो आप लोगों को पता होगा कि मेमोरी लेवल जो होता है वो होता है बिल्कुल बेसिक लेवल, ठीक है, जिसमें सिर्फ बच्चे जो हैं, लर्नर्स जो हैं, वो चीज़ों को सिर्फ समझ सकते हैं, ठीक है, बेसिक ओवरव्यू सा उनको पता चलता है। अंडरस्टैंडिंग लेवल होता है जिसमें वो चीज़ों को थोड़े से हायर लेवल पे समझते हैं, ठीक है। मेमोरी लेवल होता है बिल्कुल चीज़ों को याद रखना, जिसमें आता है हमारे पास रोट लर्निंग, ठीक है। अंडरस्टैंडिंग में कुछ थोड़ी बहुत लेवल पे समझ आती है स्टूडेंट को। रिफ्लेक्टिव लेवल होता है कि उन्होंने जो कुछ भी चीज़ें समझी हैं वो उस चीज़ को किस तरह से रिफ्लेक्ट कर रहे हैं, किस तरह से उसको दूसरे पर्सन के सामने प्रेजेंट कर रहे हैं, वो आता है रिफ्लेक्टिव लेवल, ठीक है। एंड लास्ट है हमारे पास ऑटोनॉमस लेवल। तो इसमें क्या होता है कि, कि हम किस तरह से किसी की लर्निंग को, किसी की इंडिपेंडेंसी को कंट्रोल करते हैं किसी के कोलेबोरेशन के साथ, तो वो आता है ऑटोनॉमस डेवलपमेंट लेवल।
ठीक है, तो यहाँ पे सभी ऑप्शंस मैंने आप लोगों को समझा दिए हैं, तो आप लोग इसका आंसर इजीली देख सकते हो कि किस लेवल पे जो है स्टूडेंट्स चीज़ों को जो है डिस्क्रिमिनेट करने लग जाता है। ठीक है, तो राइट आंसर है option number 2, that is understanding level. ठीक है, मेमोरी लेवल पे बिल्कुल बेसिक होता है, जैसे छोटे बच्चों को हम ए बी सी डी रट्टा मरवाते हैं, कहानियों की तरह, गाने की तरह समझाते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे सिर्फ ये बोला गया है कि बच्चा समझ रहा है चीज़ों को एंड क्या कर रहा है, उसको रिफ्लेक्ट नहीं कर रहा है, सिर्फ समझ रहा है। ठीक है, सेकेंड क्वेश्चन है हमारे पास, in which level of teaching lower level learning outcomes get focused. तो यहाँ पे आप लोगों को एक ट्रिक मैं बताती हूँ कि क्वेश्चन में आप लोग एक बार पढ़ोगे, मैक्सिमम स्टूडेंट्स को हो सकता है कि वो समझ ना आए एक बार पढ़ के, ठीक है, तो वो फिर से पढ़ेंगे, फिर से समझेंगे, तो इस तरह से 1 से 2 मिनट आप लोगों का चला जाएगा। तो आप लोगों ने इस तरह के क्वेश्चंस में क्या करना है, आपने डायरेक्ट फोकस करना है किसी एक पर्टिकुलर वर्ड पे। हमेशा याद रखिएगा, Teaching Aptitude या कोई भी Paper 1 से रिलेटेड जो क्वेश्चंस होते हैं उसमें एक ऐसी टर्म होती है जो कि पूरे क्वेश्चन को डिफाइन करती है। तो इस क्वेश्चन में जो है टर्म है लोअर लेवल लर्निंग। ठीक है, सो जैसे ही हम लोग लोअर लेवल की बात करते हैं, आप लोगों को एकदम से पता चल जाना चाहिए कि लोअर लेवल में क्या होता है। ठीक है, तो पहला ऑप्शन है memory level, understanding level, reflective level and autonomous development level. ठीक है, तो ये बेसिक सा कॉन्सेप्ट मैं आप लोगों को बता चुकी हूँ, तो I hope इस क्वेश्चन को आप लोग इजीली सॉल्व कर सकते हो। सो राइट आंसर है हमारे पास मेमोरी लेवल। ठीक है, तो बेसिकली क्या होता है हमारे पास जो लेवल्स होते हैं टीचिंग के, उसमें 3 लेवल्स होते हैं। पहला आता है मेमोरी लेवल, ठीक है, जिसको कि हम लोग लोएस्ट लेवल बोलते हैं। जो बिल्कुल छोटे बच्चे होते हैं जिनको गानों के थ्रू या फिर पोएम्स के थ्रू चीज़ें समझाई जाती हैं, मतलब वो रट्टा मारते हैं, उनको ये नहीं पता होता कि ए फॉर एप्पल जो हम पढ़ रहे हैं, जो हम बोल रहे हैं, एप्पल का एग्जैक्ट मीनिंग क्या होता है, एप्पल का यूज़ क्या होता है। ठीक है, अंडरस्टैंडिंग लेवल पे होता है कि वो कॉन्सेप्ट को समझने लगते हैं कि अच्छा ए फॉर एप्पल होता है तो एप्पल एग्जैक्टली क्या हो सकता है, एप्पल एक फ्रूट हो सकता है, एप्पल एक मोबाइल कंपनी हो सकती है। ठीक है, रिफ्लेक्टिव लेवल जो होता है ये होता है हाईएस्ट लेवल। ठीक है, सो एग्जाम में आप लोगों से क्वेश्चन कैसे पूछे जा सकते हैं, in which level of teaching highest level learning outcomes get focused, तो आपका आंसर होना था रिफ्लेक्टिव लेवल। तो Paper 1 में एक और कॉन्सेप्ट मैं आपको यहाँ पे बताती हूँ, मोस्ट इंपॉर्टेंट ट्रिक है कि जब भी आप क्वेश्चन पढ़ रहे हो वो तो ठीक है, जितने भी ऑप्शंस हैं उन पे भी हमेशा फोकस रखिएगा, 100% फोकस आपका ऑप्शंस पे भी होना चाहिए। क्योंकि क्या होता है कि अगर एक सीरीज में क्वेश्चन लोअर लेवल का पूछा है तो मे बी दूसरी सीरीज में क्वेश्चन जो है वो हायर लेवल का पूछ लें, ठीक है, या फिर पूछ सकते हैं मिडिल लेवल का पूछ सकते हैं, ठीक है, हायर या फिर हाईएस्ट का पूछ सकते हैं। ये हायर है, ये हाईएस्ट है, ठीक है।
तो राइट आंसर है memory level. Next question is which of the following is included in the teaching of understanding level. Again यहाँ पे मैंने बेसिक क्वेश्चन ऐड किया है ताकि आप लोगों को कॉन्सेप्ट समझ में आए। तो यहाँ पे बात की गई है अंडरस्टैंडिंग लेवल की, पूरा क्वेश्चन पढ़ने की जरूरत ही नहीं है। तो यहाँ पे बोला गया है कि अंडरस्टैंडिंग लेवल में कौन सी टीचिंग मेथड जो है वो इंक्लूड की गई है, कौन सा एक जो मेन कॉन्सेप्ट है वो ऐड किया गया है। तो ये भी एक डायरेक्ट क्वेश्चन है डेफिनेशन से, UGC NET previous year question है ये, ठीक है। तो पहला यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है एप्लीकेशन, यानी कि किसी चीज को अप्लाई करना, किसी चीज में आवेदन करना। नेक्स्ट है कंपैरिजन, दो चीजों के बीच में जब हम कंपेयर करते हैं उन दोनों को, तो क्या ये अंडरस्टैंडिंग लेवल का एक पार्ट है। एब्स्ट्रैक्शन, एब्स्ट्रैक्शन का मतलब होता है किसी चीज को हाइड रखना, ठीक है। एक्सप्लोरेशन, एक्सप्लोर करना, यानी कि एक्सप्लोर करने का मतलब होता है कि हम लोग अपने एंड पे किसी चीज को ढूँढने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। जैसे हम बोलते हैं ना कि किसी चीज को एक्सप्लोर करो, खुद कहीं पे जाओ, नई चीजें सीखो एंड उसको कुछ कॉन्सेप्ट को ढूँढने की कोशिश करो, दैट इज कॉल्ड एक्सप्लोरेशन, ठीक है। तो यहाँ पे अंडरस्टैंडिंग लेवल कहाँ पे होती है स्टूडेंट की, किस तरह से स्टूडेंट अगर किसी चीज को ढूंढ रहा है तो वो कैसे ढूंढ सकता है। तो राइट आंसर होगा हमारे पास एक्सप्लोरेशन, ठीक है। सो इसका रीजन क्या है, सबसे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट यहाँ पे ये भी है कि एक्सप्लोरेशन का रीजन क्या होता है। तो देखो, जो अगर हमारे पास पुराना नॉलेज है, अब बड़े-बड़े जो रिसर्चर्स होते हैं वो कैसे रिसर्च करते हैं, एक बेसिक सा कॉन्सेप्ट उन लोगों के पास किसी चीज़ का होता है, यानी कि उन लोगों को किसी के कॉन्सेप्ट की बेसिक नॉलेज भी है एंड उनको ये भी पता है कि इससे रिलेटेड करंट इश्यूज क्या आजकल चल रहे हैं, ठीक है। तो वो अपने प्रायर नॉलेज को देखकर एंड उस इशू को देखकर क्या करते हैं, रिसर्च करते हैं, एक नई चीज़ को ढूंढते हैं, एक नई चीज़ को एक्सप्लोर करते हैं, ठीक है। तो ये आता है एक्सप्लोरेशन जो है वो अंडरस्टैंडिंग लेवल के साथ हम ऐड कर सकते हैं। तो अब यहाँ पे बात करते हैं कि एप्लीकेशन, कंपैरिजन एंड एब्स्ट्रैक्शन कहाँ पे यूज किया जाता है। तो फिर से मैं आप लोगों को एक शॉर्ट ट्रिक बता रही हूँ जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सो अगर हम लोग बात करें एप्लीकेशन की, एप्लीकेशन, कंपैरिजन एंड एब्स्ट्रैक्शन की, ठीक है, तो ये आते हैं हमारे तीनों रिफ्लेक्टिव लेवल पे, ठीक है, रिफ्लेक्टिव लेवल पे। तो यहाँ पे हमने देखा अगर पेपर में अंडरस्टैंडिंग की जगह रिफ्लेक्टिव पूछा होता तो आंसर इन तीनों में से कुछ होता, ठीक है। एक्सप्लोरेशन आ गया हमारा अंडरस्टैंडिंग लेवल एंड एक होता है हमारे पास मेमोरी लेवल, ठीक है। सो जहां पे भी आपको टर्म्स नजर आती हैं रिकॉल, ठीक है, या फिर लिखा हो सकता है रिकॉल रिकॉग्निशन, ठीक है, एंड यहाँ पे लिखा हो सकता है रिटेंशन। तो जहां पे भी ये तीन टर्म्स नजर आ जाएं तो वो होगा मेमोरी लेवल, ये तीन टर्म्स नजर आ जाएं तो वो होगा reflective level and exploration means understanding level, ठीक है। तो ये चीजें आप लोगों को याद रखनी है।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, in in the following statements identify those which are related to characteristics and basic requirements of teaching at the understanding level. तो यहाँ पे भी सेम कॉन्सेप्ट है कि आप लोगों को पूरा क्वेश्चन पढ़ने की ज़रूरत नहीं थी, आप लोग डायरेक्टली क्या देखते, अंडरस्टैंडिंग लेवल देखते एंड क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते थे, ठीक है। तो इस तरह के क्वेश्चन में अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले पढ़ते हैं teaching stresses recitations of facts and information, ठीक है। तो यहाँ पे ये बोलता है कि जो भी टीचिंग होती है ये फैक्ट्स और इंफॉर्मेशन, ठीक है, किसी भी तरह की जानकारी या फिर उससे रिलेटेड जो फैक्ट्स होते हैं उसको स्ट्रेस करता है, ठीक है। दूसरा ऑप्शन बोलता है कि teaching becomes an active activity to promote seeing of relationships among facts and information. तो यहाँ पे ये बोलता है कि टीचिंग बेस्ट वो होती है अंडरस्टैंडिंग लेवल पे जो कि फैक्ट और इंफॉर्मेशन के बीच में किसी रिलेशनशिप को प्रमोट करती है, ठीक है। तीसरा ऑप्शन हमारे पास है कि the teacher expects the student will be able to translate and interpret the meanings of their own words, ठीक है। तो यहाँ पे ये बोला गया है कि शिक्षक जो है, टीचर जो है, वो स्टूडेंट से ये उम्मीद रखता है कि वो खुद से किसी चीज़ को ट्रांसलेट करें एंड इंटरप्रेट करें, यानी कि उससे खुद से उस चीज़ को व्याख्या उसकी करने की कोशिश करें अपनी लैंग्वेज में, ठीक है। नेक्स्ट आता है हमारे पास the teacher insist on recall and recognition of facts and facts presented. तो ये क्वेश्चन, ये वाला ऑप्शन तो हम लोग इमीडिएटली कैंसिल कर सकते हैं। कैसे कैंसिल कर सकते हैं, क्योंकि अभी मैंने आपको बताया जहां पे भी रिकॉल एंड रिकॉग्निशन वर्ड आता है तो वो क्या होते हैं, वो मेमोरी लेवल से रिलेटेड होते हैं, अंडरस्टैंडिंग लेवल से रिलेटेड नहीं होते हैं, ठीक है। तो ये क्वेश्चन, ये ऑप्शन अभी डिलीट हो गया। नेक्स्ट आता है हमारे पास the teacher gives a large number of examples to bring home the main idea, ठीक है। तो वो ज़्यादा से ज़्यादा एग्जाम्पल के थ्रू जो टीचर समझाने की कोशिश करते हैं स्टूडेंट्स को, तो वो होता है एक अंडरस्टैंडिंग लेवल का कॉन्सेप्ट। तो इस तरह के क्वेश्चन में जैसे हमने इस ऑप्शन को एलिमिनेट कर दिया, तो जहाँ पे डी नहीं है हम उन ऑप्शंस को पहले डिलीट कर देंगे। यहाँ पे डी है तो ये भी हट जाएगा, ठीक है। यहाँ पे भी डी है तो हम इसको भी रिमूव कर देंगे। तो एलिमिनेशन मेथड हमने यहाँ पे यूज किया। अब बचे हैं दो ऑप्शंस, ठीक है। तो सबसे पहले अगर हम लोग देखते हैं तो क्या होगा, क्या ए राइट आंसर है या नहीं है, ठीक है। तो ए नहीं होगा। जो फैक्ट्स और इंफॉर्मेशन के बीच में स्ट्रेस को रेसिटेशन कर देते हैं वो अच्छी टीचिंग नहीं होती है अंडरस्टैंडिंग लेवल पे। तो ऑप्शन नंबर ए भी हमारा डिलीट हो गया। तो ये तीनों ऑप्शंस अगर हम कैंसिल कर दें तो राइट आंसर होगा हमारे पास option number D, option number 4, ठीक है। तो इसमें आता है हमारे पास बी, सी एंड ई।
Next question is what is the hallmark of reflective teaching. ठीक है, सो चिंता, चिंतनशील शिक्षण की कौन सी पहचान होती है? तो अगेन यहाँ पे हॉलमार्क क्या होता है हमें नहीं पता, इन चीज़ों पे आपने नहीं फंसना है, ठीक है, directly reflective teaching. So clear, organise and well structured content. अगर कोई टीचर आपको क्लियरली कोई कॉन्सेप्ट पढ़ा रहा है, ऑर्गेनाइज्ड वे में सब कुछ चल रहा है, तो क्या वो रिफ्लेक्टिव टीचिंग है? सेकेंड ऑप्शन बोलता है personalised, interactive and high level of cognitive interchanges. तो कॉग्निटिव का मतलब क्या होता है? कॉग्निटिव का मतलब होता है मेंटल लेवल पे, ठीक है, किसी का दिमाग का कितना लेवल है, वो कितनी चीज़ों को कितने समय में समझ सकता है, वो सब चीज़ें आती हैं कॉग्निटिव के अंदर। नेक्स्ट ऑप्शन है systematic, planned and quick question answer session. तो क्या जो टीचर फटाफट से क्वेश्चन आंसर करते हैं, फटाफट से चीज़ों को प्लान करते हैं, लेकिन सिस्टमैटिक वे में करते हैं, तो क्या ये एक बेस्ट रिफ्लेक्टिव टीचिंग है? नेक्स्ट है logical, coherent and example based presentation. ठीक है, तो क्या जहाँ पे ज़्यादा एग्जाम्पल होते हैं वो चीज़ें अच्छे से समझ सकते हैं, क्या उसको रिफ्लेक्टिव टीचिंग का एक हॉलमार्क बोल सकते हैं या नहीं बोल सकते हैं? ठीक है, तो ये क्वेश्चन में जो है स्टूडेंट्स कंफ्यूज हो सकते हैं। क्यों कंफ्यूज हो सकते हैं? क्योंकि आप लोग देखोगे कि ये वाला जो है क्वेश्चन, इसमें मैक्सिमम को लगेगा कि ऑप्शन ये ठीक हो सकता है, मैक्सिमम को लगेगा कि ये हो सकता है, लेकिन हमें क्या करना है, अपने पॉइंट ऑफ व्यू से चीज़ों को नहीं देखना है। ठीक है, स्पेशली टीचिंग एप्टीट्यूड यूनिट में, रिसर्च एप्टीट्यूड यूनिट में एंड कम्युनिकेशन यूनिट जो है Paper 1 की, इनमें हमें क्या करना है, अपने पॉइंट ऑफ व्यू से चीज़ों को लेकर नहीं चलना है। इसमें हमें ओवरऑल जो स्टूडेंट्स हैं, ओवरऑल जो टीचर्स हैं, उनके पॉइंट ऑफ व्यू से चीज़ों को समझना है, तो ही आप आंसर ठीक कर सकते हो। ठीक है, सो क्वेश्चन नंबर 5 में अगर हम बात करें तो जो टीचर बिल्कुल क्लियरली आपके कॉन्सेप्ट को क्लियर करता है, ऑर्गेनाइज्ड वे में क्लासेस लगती हैं, ऑर्गेनाइज्ड वे में आपको डेटा प्रोवाइड करवाते हैं एंड वेल स्ट्रक्चर्ड कंटेंट होता है कि जिस सीक्वेंस में सिलेबस है उसी सीक्वेंस में हम आपको स्टेप बाय स्टेप पढ़ाएं। ऐसा नहीं है कि आज टीचिंग की क्लास है तो कल हम आपको रिसर्च एप्टीट्यूड पढ़ाएंगे। तो well structured content, clear and organised जो कंटेंट होता है उसको ही बेस्ट रिफ्लेक्टिव टीचिंग हम मानते हैं। ठीक है, तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर 1। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, An open classroom environment marked by sharing and caring by teacher and student in their interchanges will be most helpful for which level of teaching? ठीक है, तो यहाँ पे सिंपल सा क्वेश्चन पूछा गया है कि कोई ओपन क्लासरूम एनवायरनमेंट है, ओपन क्लासरूम एनवायरनमेंट है जिसमें कि टीचर और स्टूडेंट्स के बीच में शेयरिंग हो रही है। शेयरिंग किस चीज़ की हो रही है यहाँ पे? कोई भी इंफॉर्मेशन है, किसी भी फैक्ट को हम लोग शेयर कर रहे हैं, ठीक है, इन सब चीज़ों की अगर शेयरिंग हो रही है।
तो बोला गया है कि कौन सा लेवल जो है टीचिंग का वो यहाँ पे बेस्ट वे में काम करेगा, ठीक है। तो बिल्कुल डायरेक्ट क्वेश्चन है, सबकी डेफिनेशंस मैं आप लोगों को ऑलरेडी बता चुकी हूँ। तो यहाँ पे memory level, understanding level, reflective and autonomous development level options दिए गए हैं। तो राइट आंसर होगा हमारे पास option number 3, that is reflective level, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे बोला गया है टीचर एंड स्टूडेंट इंटरचेंज कर रहे हैं, ठीक है, बहुत सारी हेल्पफुल चीज़ों को वो इंटरचेंज कर रहे हैं। अब मैं आप लोगों को कुछ पढ़ा रही हूँ, आप लोग रिप्लाई कब करोगे? जब आप लोगों को पता होगा, नॉलेज होगा, ठीक है, तो वो आ जाएगा अंडरस्टैंडिंग लेवल पे। लेकिन आप उस चीज़ को ठीक बता रहे हो, हमें पता चल रहा है कि रिफ्लेक्ट हो रहा है आपकी बातों से कि जो हमने पढ़ाया वो एज इट इज आप हमें बता रहे हो, that is called reflective level, ठीक है। Next question is the basic requirements for organizing teaching at reflective level deals with. Direct यहाँ पे क्वेश्चन है, तो systematic and sequential presentation of facts and information by the teacher, यानी कि जो टीचर सिस्टमैटिक वे में एंड सीक्वेंशियल यानी कि स्टेप बाय स्टेप इस तरह से सीक्वेंस वे में क्या करते हैं, किसी भी फैक्ट को, किसी भी इंफॉर्मेशन को प्रेजेंट करते हैं। दूसरा ऑप्शन बोलता है helping explore and explain problems and their solutions by the students. तो अगर हम बोलते हैं कि स्टूडेंट्स खुद ही क्या करेंगे, किसी प्रॉब्लम को एक्सप्लोर करेंगे, ठीक है, एंड उसको सॉल्व करने की कोशिश करेंगे, तो उसमें हम सिर्फ आपकी हेल्प करेंगे, थोड़ी बहुत आपको जो है डायरेक्शंस दे सकते हैं, बाकी आप लोग खुद करोगे, ठीक है। दूसरा, तीसरा आता है translating and interpreting the facts by the students. तो स्टूडेंट ने कोई फैक्ट हमें बताया, हमने क्या किया, उस फैक्ट को ट्रांसलेट किया, अपनी लैंग्वेज में थोड़ा बहुत मॉडिफाई किया एंड उसको इंटरप्रेट करके वापस अप्लाई करने लगे, तो क्या ये रिफ्लेक्टिव लेवल होता है? नेक्स्ट आता है giving concrete facts and action sequences by the teacher, ठीक है, यानी कि शिक्षक जो है वो फैक्ट्स एंड एक्शन सीक्वेंसेस जो है वो बताते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग देखोगे रिफ्लेक्टिव लेवल यानी कि रिफ्लेक्ट हो रहा है, जो भी स्टूडेंट को पता है उस चीज़ को स्टूडेंट एक बहुत अच्छे लेवल पे अप्लाई कर रहे हैं, that is called exactly the reflective level, ठीक है। सो ऑप्शन क्वेश्चन नंबर 7 का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर 2, ठीक है, कि जहां पे हम लोग स्टूडेंट को हेल्प करते हैं किसी नई चीज को एक्सप्लोर करने में एंड एक्सप्लेन करने में प्रॉब्लम्स को, ठीक है, एंड वो सब चीजें क्या करते हैं वो स्टूडेंट्स करते हैं, हम सिर्फ उनको हेल्प करेंगे, ठीक है। तो जैसे मैंने बताया था जहां पे भी रिकॉल होगा इसका मतलब है कि वो मेमोरी लेवल है, जहां पे भी एक्सप्लोर होगा एंड खुद से कोई स्टूडेंट किसी चीज को एक्सप्लेन कर रहे हैं तो वो होगा रिफ्लेक्टिव लेवल। तो हमारा अगला क्वेश्चन है, in which level of teaching the activities of structuring, guiding and closely supervising the students behavior predominate. तो यहाँ पे डायरेक्ट पूछा गया है कि कौन से लेवल पे हम किसी को स्ट्रक्चर कर सकते हैं, किसी एक्टिविटी को स्टूडेंट्स को गाइड कर सकते हैं, ठीक है, उनको सुपरवाइज कर सकते हैं, तो किस लेवल पे कर सकते हैं, मेमोरी लेवल पे ही कर सकते हैं।
अंडरस्टैंडिंग लेवल पे तो स्टूडेंट सब कुछ समझ रहे हैं चीज़ों को, रिफ्लेक्टिव लेवल पे तो वो हमें सबूत भी दे रहे हैं एक तरह से कि यस हमें अंडरस्टैंडिंग लेवल पे क्या-क्या चीज़ें समझ आई, तो वो हमें एज इट इज़ उसको अप्लाई करके बताएंगे। ठीक है, तो एक और मैं आप लोगों को एग्जाम्पल बताती हूँ। जैसे मान लीजिए कि, अ, किसी स्कूल में या किसी कॉलेज में प्रैक्टिकल हो रहे हैं, साइंस लैब में प्रैक्टिकल्स हो रहे हैं केमिस्ट्री के, ठीक है, तो वहाँ पे मेमोरी लेवल क्या होगा कि सिर्फ जो एक टीचर है, टीचर प्रैक्टिकल कर रहे हैं एंड जितने भी स्टूडेंट्स हैं वो सिर्फ उसको देख रहे हैं, यानी कि वो याद कर रहे हैं, वो रट्टा मारने की कोशिश कर रहे हैं, टीचर उनको प्रैक्टिकल करने में बिल्कुल हाथ नहीं बटाने दे रहे। ठीक है, अंडरस्टैंडिंग लेवल आता है जब हम इनको बोलेंगे कि हाँ हम समझा रहे हैं, प्रैक्टिकल कर रहे हैं, बीच बीच में तुम लोग हेल्प करो। ठीक है, जैसे कि साथ साथ में हम उनसे क्वेश्चंस भी पूछ सकते हैं, बीच बीच में थोड़े बहुत वो हेल्प कर सकते हैं। ठीक है, रिफ्लेक्टिव लेवल आता है कि जो भी चीज़ें हमने अंडरस्टैंडिंग लेवल में समझी, स्टूडेंट्स उसको खुद प्रैक्टिकली करेंगे एंड जो फाइनल एग्जाम में हम लोग प्रोजेक्ट बनाते हैं, ठीक है, प्रोजेक्ट बनाते हैं या फिर फाइनल एग्जाम में जो हम लोग प्रैक्टिकल के टाइम पे खुद से जो केमिकल्स के साथ काम करते हैं, वो सब चीज़ें आती है रिफ्लेक्टिव लेवल पे कि स्टूडेंट ने हमें बता दिया कि वो कितनी चीज़ों को समझ पाए हैं। ठीक है, तो यहाँ पे यही बोला गया है कि किस लेवल पे बच्चों को सिखाना, गाइड करना, उनको सुपरवाइज करना पड़ता है, तो वो करना पड़ता है सिर्फ मेमोरी लेवल पे, क्योंकि ये बहुत छोटे बच्चे होते हैं, इनको हर एक चीज़ बार बार बतानी पड़ती है। Next question is, when reflective level teaching and learning are successful, students emerge with. तो कब होता है जब रिफ्लेक्टिव लेवल जो है हमारा सक्सेसफुल होता है? A strong logical basis to retain the information, यानी कि किसी इंफॉर्मेशन को बनाए रखने के लिए, इकट्ठा कर रखने के लिए एक स्ट्रॉन्ग लॉजिक हम लोग अप्लाई करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, नेक्स्ट ऑप्शन आता है an enlarged store of tested, tested insights of a generalized character, यानी कि जो भी एक जनरलाइज्ड कैरेक्टर होता है किसी भी पर्सन का, उसके डिफरेंट डिफरेंट टेस्टेड इंसाइट्स हम लोग यूज करेंगे। नेक्स्ट आता है a firm relational structure in the items of informations, यानी कि जितने भी सूचना, जितनी भी इंफॉर्मेशन से रिलेटेड आइटम्स होती हैं उनका हम लोग क्या करते हैं, रिलेशनल वे में उसको स्ट्रक्चर करते हैं। नेक्स्ट आता है an enhanced ability to develop and solve problems on their own. तो क्या इसमें हम लोग एक एबिलिटी स्टूडेंट्स में जनरेट करते हैं जिसके थ्रू वो क्या करते हैं, वो खुद से क्वेश्चंस को या खुद से किसी भी प्रॉब्लम को सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। Next option is seeing relationship and tool use of tool use of a fact. ठीक है, तो यहाँ पे भी ये बोला गया है कि किसी भी फैक्ट के संबंध में, किसी भी फैक्ट के रिलेशन में हम लोग क्या करते हैं, डिफरेंट डिफरेंट टूल्स को यूज कर सकते हैं। ठीक है, तो आप लोग फटाफट से यहाँ पे देख सकते हो, कुछ ऑप्शंस दिए हैं।
ठीक है, कोड्स हम लोगों को सेलेक्ट करने हैं। ठीक है, तो रिफ्लेक्टिव लेवल मैं आप लोगों को बता चुकी हूँ, ये सभी ऑप्शंस मैंने आप लोगों को एक्सप्लेन कर दिए हैं। तो इस अकॉर्डिंग अगर हम लोग देखें तो राइट आंसर है हमारे पास option number two, that is B and D only. ठीक है, that is B and D only. ठीक है, सो रिफ्लेक्टिव में यही होता है कि जो स्टूडेंट है, जो लर्नर है, वो खुद से किसी चीज़ को डेवलप करें या हम उनमें एक ऐसी पावर डेवलप कर दें जिससे कि वो हर एक प्रॉब्लम को खुद से सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, एंड किसी एक पर्टिकुलर पर्सन में हम एक ऐसा कैरेक्टर, उसकी एक ऐसी पर्सनैलिटी हम जनरलाइज कर दें कि वो जितने भी इंसाइट्स हैं उनको अच्छे से खुद से सॉल्व कर सके। ठीक है, तो हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन है, which of the following is type of teaching and learning adopted by animals. तो अभी तक हम लोग स्टूडेंट्स की, लर्नर्स की बात कर रहे थे। अब यहाँ पे मैक्सिमम स्टूडेंट्स सोचेंगे कि एनिमल्स को कैसे पढ़ा सकते हैं। ठीक है, तो आप लोग क्या करोगे, सबकी डेफिनेशन पता है तो रिलेट करके देखो, क्या एनिमल कोई चीज़ समझ सकते हैं एंड समझ के आपको रिफ्लेक्ट कर सकते हैं, क्या वो इंट्रोस्पेक्ट कर सकते हैं कि चीज, किसी चीज़ को नहीं कर सकते हैं। ठीक है, तो एनिमल्स क्या कर सकते हैं, सिर्फ हम उनको चीज़ें समझा सकते हैं। जैसे आप लोगों ने कोई डॉग्स देखे होंगे, ठीक है, तो डॉग्स को हम बोलते हैं सिट तो वो बैठ जाएंगे, हम उनको कुछ रन बोलेंगे तो वो भागने लग जाएंगे। ठीक है, तो वो इन चीज़ों को याद रखते हैं, उनको हमने रट्टे रट्टा दिलवाया है उन सब चीज़ों का कि कैसे इन सब कॉन्सेप्ट्स को आप लोगों ने याद रखना है। ठीक है, तो ये थे हमारे आज के टेन क्वेश्चंस जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट थे एंड इन्हीं के थ्रू हमारा मैक्सिमम जो है लेवल्स ऑफ टीचिंग के बेसिक कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो चुके होंगे आई होप। एंड आप लोगों ने टेन में से कितना स्कोर किया है आप लोग मुझे बता सकते हो कमेंट सेक्शन पे। एंड किसी भी क्वेश्चन में अगर आप लोगों को कोई क्वेरी है तो वो भी आप लोग हमारे साथ डिस्कस कर सकते हो। So that's all for today's session. I hope you understand every concept. Thank you so much for watching this video.